नमस्कार। Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
इस वीडियो में हम समपूरक और पूरक कोणों के जो संबंध हैं उस पर आधारित कुछ प्रश्न हल करेंगे। और यहाँ पे जो हम विषय पढ़ने वाले हैं ये बहुत ही ज़रूरी है परीक्षा के दृष्टिकोण से भी, तो आप इस पे ध्यान दीजिए और मुझे आशा है कि आपको ये प्रश्न काफी रोचक भी लगेंगे जैसे जैसे आप इन्हें हल करेंगे। तो जैसे ही प्रश्न आपके सामने आए और अगर आपको लगे कि आप ये स्वयं कर सकते हैं तो वीडियो पॉज कर दीजिए और आप अपना हल लिखिए। एक बार जब आप हल लिख चुके हों तो उसके बाद उसकी तुलना मेरे दिए गए हल से कर लीजिए। तो आइए पहला प्रश्न शुरू करते हैं। उस कोण का मान ज्ञात कीजिए जो कि अपने पूरक कोण से 26 डिग्री अधिक हो। तो सबसे पहले हम मान लेते हैं, मान लेते हैं कि दिया गया कोण x है। तो यहाँ पे जो कोण की बात की जा रही है वो x है। तो उसका पूरक कोण क्या हो जाएगा? तो x का पूरक कोण क्या होगा, सोचिए, उसका पूरक कोण क्या होगा। तो बहुत ही विशेष बात है ये पद, और इस चरण पे अगर आप सही लिख लेंगे तो बाकी पूरा प्रश्न आराम से हल हो जाएगा। तो दो चीजों का योगफल 90 डिग्री हो रहा है, तो ये क्या होना चाहिए, यहाँ पे हम क्या प्रतिस्थापित करें? तो अगर हम x में 90 माइनस एक्स जोड़ देंगे तो हमें 90 मिलेगा।
अर्थात अगर हमें एक कोण x दिया गया है तो इसका पूरक कोण क्या होगा? 90 माइनस एक्स। ध्यान रखिए, ठीक है। तो हमने मान लिया कि दिया गया कोण x है और उसका पूरक कोण हो गया 90 माइनस एक्स। अब आप लिख सकते हैं कि प्रश्न के अनुसार हमारे पास क्या शर्त दी गई है। हमारे पास दिया गया है कि उस कोण का मान ज्ञात कीजिए जो अपने पूरक कोण से 26 डिग्री अधिक हो। मतलब ये कोण जो है अपने पूरक कोण से 26 डिग्री ज्यादा है। अब हमारे पास ये एक सीधा सा सरल सा रैखिक समीकरण बन गया है जिसे हमें हल करना है। तो ये हम यहाँ पे अगर ब्रैकेट हटा देंगे और उसके बाद में अगर हम यहाँ पे जो संख्याएं हैं इनका योगफल कर लें तो 116 माइनस एक्स आ गया। दोनों तरफ अगर हमने x को योग कर दिया तो हमारे पास 2x बराबर 116 आ जाएगा और दोनों तरफ हमने अगर 2 से भाग दे दिया तो बाईं तरफ हमारे पास सिर्फ x बच जाएगा जिसका मान हो जाएगा अट्ठावन डिग्री। तो वो कोण जिसका पूरक कोण से वो 26 डिग्री बड़ा हो या फिर कह लें कि उसका पूरक कोण उससे 26 डिग्री छोटा हो, वो कौन सा कोण है? अट्ठावन डिग्री। मुझे आशा है आपने भी हल सही किया होगा। आइए अगले प्रश्न की ओर बढ़ें और अगला प्रश्न है हमारे पास कि उस कोण का मान ज्ञात कीजिए जो कि अपने पूरक कोण से 32 डिग्री कम हो। तो वीडियो पॉज करिए और प्रश्न को खुद हल करिए और अगर आप हल कर चुके हैं तो आइए देखते हैं। तो पुनः हम लिखेंगे कि मान लेते हैं कि दिया गया कोण क्या है, x है और इसका पूरक कोण क्या हो जाएगा, तो पूरक कोण होगा 90 माइनस एक्स। तो अब प्रश्न के अनुसार या फिर हम कह लें अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, उस कोण का मान ज्ञात करना है जो कि पूरक कोण से 32 डिग्री कम हो, यानी उस कोण का मान ज्ञात करना है जो कि अपने पूरक कोण से 32 डिग्री कम है। ठीक है, अब इसको कैसे हल करेंगे? अगर हम यहाँ पे ब्रैकेट हटा दें तो 90 माइनस एक्स माइनस बत्तीस आ जाएगा और अगर हम दोनों तरफ x जोड़ दें तो देखिए यहाँ वाला जो x है ये तो हट गया और बाईं तरफ हमें दो एक्स मिल गया। और अगर हम इन संख्या को यहाँ पे हल कर लें तो 90 में से अगर हमने 32 घटाया तो अट्ठावन बच गया।
फिर से इस चरण में अगर हम इस रैखिक समीकरण में दोनों तरफ़ दो से भाग दे दें तो बाईं तरफ़ हमें x मिल गया और दाईं तरफ़ हमें 29 डिग्री मिल गया। तो आप देख भी सकते हैं कि अगर आप 29 डिग्री लेंगे और इसका पूरक कोण लेंगे, यानी कि 90 माइनस उनतीस डिग्री, जो कि हमारे पास इकसठ आ जाएगा तो 29 डिग्री जो है वो इकसठ डिग्री से 32 डिग्री कम होगा। तो इसलिए हमारा सही उत्तर है x बराबर उनतीस डिग्री। मुझे आशा है आपका भी उत्तर सही आया होगा। आइए अगला प्रश्न देखें। और इस बार इन्होंने बात कर ली है समपूरक कोणों की। तो दो समपूरक कोणों का मान ज्ञात कीजिए जिनके बीच का अनुपात तीन और दो हो। तो तीन और दो अनुपात वाले हमें समपूरक कोण ज्ञात करने हैं। तो समपूरक कोणों का जो योग है वो 180 डिग्री होता है और हमें अनुपात दिया गया है तो हम क्या कह सकते हैं कि मान लेते हैं कि यहाँ पे जो उभयनिष्ठ इनका भाजक है वो के है। इस बात को लिख लें कि मान लेते हैं कि उभयनिष्ठ भाजक कह लीजिए या फिर आप इसको गुणनखंड भी कह सकते हैं फैक्टर कहने के लिए कि इनका उभयनिष्ठ गुणनखंड के है तो जो कोण है वो क्या हो जाएँगे? कोण का मान होगा तीन के और दो के। आपको ध्यान रखना है कि अगर आपके पास अनुपात वाले प्रश्न आएँगे तो आपको उसमें उभयनिष्ठ गुणनखंड को लेना पड़ेगा, क्योंकि असल मान तो कुछ और है, आपको सिर्फ़ उनका अनुपात दिया गया है। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन या फिर प्रश्न के अनुसार हम देख सकते हैं कि ये दोनों जो कोण हैं वो कैसे हैं? समपूरक हैं और समपूरक कोणों का योगफल 180 डिग्री होता है। इसलिए हमारे पास पाँच के का मान 180 डिग्री आ जाएगा और अगर हम दोनों तरफ़ पाँच से भाग दे दें तो ये पाँच तो यहाँ पे कैंसिल हो गया और 180 बटा पाँच यानी कि 36 डिग्री आ गया। और यहाँ से हमें पता चल जाएगा कि कोण जो कि तीन के हैं वो तीन गुना छत्तीस हो जाएगा और दो के जो है वो दो गुना छत्तीस हो जाएगा और तीन गुना छत्तीस अगर आप करेंगे तो छः त्रिक अट्ठारह, तीन त्रिक नौ और एक सौ आठ डिग्री आएगा और छत्तीस गुना दो करेंगे तो बारह और ये सात, बहत्तर आ जाएगा। तो ये दो कोण क्या हो गए? 108 डिग्री और बहत्तर डिग्री। तो मुझे आशा है ये प्रश्न भी आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। आइए अगले प्रश्न की ओर बढ़ें और अगला प्रश्न हमसे कह रहा है, उस कोण का मान ज्ञात कीजिए जिसका संपूरक कोण उस दिए गए कोण का एक तिहाई हो। तो हम मान लेते हैं, मान लेते हैं कि दिया गया कोण x है तो इसका समपूरक कोण क्या हो जाएगा? तो इसका समपूरक कोण हो जाएगा 180 माइनस एक्स, जैसा मैंने आपको पूरक कोण के लिए दिखाया था। ठीक है, अब प्रश्न के अनुसार क्या हो रहा है कि उस कोण का मान ज्ञात कीजिए जिसका समपूरक कोण यानी कि 180 माइनस एक्स उस दिए गए कोण यानी कि x का एक तिहाई हो। ठीक है, तो ये एक आपके पास रैखिक समीकरण बन गया। अब हम इसको कैसे हल करें, तो पहले तो थोड़ा इसको सरल बना लेते हैं इस तरह से। अब क्योंकि हमें यहाँ पे आप देखिए कि हर में संख्या तीन मिल रही है, तो एक अच्छा तरीका होगा कि हम पूरे ही रैखिक समीकरण को तीन से गुणा कर लें, जिससे ये तीन यहाँ से हट जाए। तो हमें मिल गया तीन गुना एक सौ अस्सी माइनस तीन एक्स बराबर एक्स, और जो कि हो जाएगा पाँच सौ चालीस माइनस तीन एक्स बराबर एक्स। अब दोनों तरफ अगर हम तीन एक्स को योग कर दें तो हमारी जो समस्या है वो थोड़ी सी हल हो जाएगी कि हमें बाईं तरफ अब सिर्फ संख्या मिल गई और दाईं तरफ हमें सिर्फ चर पद वाले ही पद मिल गए, यानी कि चार एक्स। पुनः अगर आप पूरे समीकरण को चार से भाग कर देंगे तो आपके पास x का मान आ जाएगा एक, और फिर यहाँ पे आप लेंगे तो तीन और पाँच, एक सौ पैंतीस डिग्री। तो आप देख भी सकते हैं कि अगर आप 135 डिग्री का समपूरक कोण निकालें तो वो 45 डिग्री होगा और वो 135 का एक तिहाई भाग है। तो कुछ इस तरीके के ही प्रश्न आपको मिलेंगे समपूरक और पूरक कोणों पर आधारित, और आप जितना अभ्यास करेंगे उतने अच्छे से इन प्रश्नों को हल कर पाएंगे।